Well, in this video we are going to study about the article 10.2.3 and this is atmospheric pressure. So we'll start with the definition कि atmospheric pressure basically क्या होता है। तो डेफिनेशन में जैसे यहाँ बताया गया है कि आप ऐसा करिए कि Atmospheric Pressure को यदि आपने मापना तो आप एक यूनिट का क्रॉस सेक्शनल एरिया लीजिए, यहाँ आप देखिए ध्यान से, और इसके ऊपर एक पाइप जैसी बना दीजिए, उसके ऊपर एंड तक जहाँ तक आपका एटमॉस्फेयर जाता है। इसमें क्या होगा, हवा होगी, और हवा जो है एक फ्री फॉल, हवा के जो मॉलिक्यूल्स होंगे वो फ्रीली फॉलिंग बॉडी की तरह काम करेंगे। इनका जो वेट होगा जितना इस क्रॉस सेक्शन एरिया के ऊपर पड़ेगा, इस रेशो को आप Atmospheric Pressure बोलते हैं। साधारण शब्दों में समझ आइए कि जो Atmospheric Pressure होगा ये हवा के कॉलम का भार जिस क्रॉस सेक्शन एरिया के ऊपर पड़ेगा उसको हम Atmospheric Pressure कहते हैं। सो, आप प्रेशर की डेफिनेशन जानते हैं। प्रेशर जो है वो फोर्स अपॉन एरिया होता है, इसको लिख दिया। और F is equal to M A होता है, बट यहाँ F is equal to M A इस्तेमाल नहीं होगा क्योंकि जो एयर मॉलिक्यूल है वो एक फ्रीली फॉलिंग ऑब्जेक्ट की तरह बिहेव करेंगे, इसलिए हम F की जगह क्या लिखेंगे, एम जी लिखेंगे। और cross section area, cross section area का मतलब क्या होता है, part of that area from where something is going to cross. Cross section जहाँ से कोई चीज क्रॉस करती है उसको हम बोलते हैं क्रॉस सेक्शन एरिया। तो इस हिस्से के ऊपर ही जो प्रेशर को हमने डिटरमिन करना है। आगे आप जानते हो कि जो मास होता है ना, वो, वो होता है volume into rho, mass is equal to volume into rho, जिसको आप आगे लिख सकते हैं। वॉल्यूम को कैसे लिख सकते हैं, area into height into rho. तो यहाँ आप लिख दीजिए this is mass, area into height into rho divide by A, A से ए कैंसिल हो जाएगा, you will have H rho G at the end, right. So mathematically यदि हम लिखें तो प्रेशर जो होगा किसी पॉइंट के ऊपर वो होगा एच रो जी, जहाँ एच क्या होगा, ये the height of the air column, rho density of the air and G is the acceleration due to gravity. यदि हम Atmospheric Pressure की न्यूमेरिकल वैल्यू की बात करें तो ये होती है 1.013 cross ten to power five newton per metre square, और 1 न्यूटन पर मीटर स्क्वायर को आप एक पास्कल कह सकते हैं। तो मैं ये कह सकता हूँ कि एक Atmospheric Pressure जो है वो 1.013 क्रॉस टेन टू पावर फाइव पास्कल होता है। और ये सब कैसे होता है अब हम इसकी बातचीत करते हैं। देखिए, आपको यदि Atmospheric Pressure को मापना है तो उसके लिए हम क्या करते हैं, चलिए हम आगे आपको लेकर चलते हैं कि हमें Atmospheric Pressure को मापना है। तो ये लिखा है NCERT की बुक में बहुत अच्छे और सुंदर तरीके से, आप यहाँ से शुरू कर सकते हैं मेजरमेंट ऑफ Atmospheric Pressure। उसके लिए आप क्या करिए कि आप एक लॉन्ग ट्यूब ले लीजिए, ओके, आ, ये आपके पास एक लॉन्ग ट्यूब हुई, इसमें आपने मरकरी डाला और आपने इसको उल्टा कर दिया। ये ट्यूब में मरकरी डाल के इसको आपने उल्टा कर दिया और उल्टा करके आपने इसको कहाँ रखा, आपने इसको एक मरकरी के ही टब में रख दिया। इस टब में भी मरकरी ही है। ओके, सो ये मरकरी कुछ इस तरीके से होगा, इस तरीके से होगा। तो इसमें जब आप इसको उल्टा करेंगे तो जो नीचे पे पेंदे वाला जो मरकरी है वो नीचे की ओर गिरेगा, तो यहाँ कुछ खाली स्पेस रह जाएगा। तो इसमें बेसिकली क्या होगा, ये आपसे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछते हैं, यहाँ मरकरी वेपर्स होंगे, यहाँ मरकरी वेपर्स होंगे और इस, इसकी वजह से जो प्रेशर होगा उसको हम नेग्लिजिबल कह सकते हैं। अब जब आप इसको इसके बीच में डालेंगे, इस टब में डालेंगे तो क्या होगा जी, इस पॉइंट पर, या मैं इसको पॉइंट को पॉइंट बी चूज कर लेता हूं और इस पॉइंट को मैं पॉइंट सी चूज कर लेता हूं। अब इस पॉइंट के ऊपर एयर है तो यहां क्या होगा, एयर, यहां एयर का प्रेशर होगा। और इस पॉइंट के ऊपर क्या होगा, इस पॉइंट के ऊपर आगे सारे के सारे ट्यूब में क्या है, मरकरी है। तो इस पॉइंट के ऊपर क्या होगा, मरकरी का ये जो वेट होगा वो इस क्रॉस सेक्शन एरिया पर पड़ेगा, पॉइंट बी के ऊपर, इस क्रॉस सेक्शन एरिया पर जो मरकरी का वेट पड़ेगा तो यहाँ क्या होगा, प्रेशर बनेगा। और ये प्रेशर क्या होगा, अभी हमने पहले किया था, प्रेशर यहाँ क्या होगा, एच रो जी होगा। ओके, अब होगा क्या कि जो फ्लूइड की एक प्रॉपर्टी होती है, फ्लूइड को जब भी कभी आप किसी कंटेनर में डालते हैं तो अपने प्रॉपर्टी के हिसाब से वो एक सेम लेवल को अटेन कर लेता है। पर आप यहाँ क्या देख रहे हैं, जैसे आपने उल्टा करके मरकरी की ट्यूब को मरकरी के कंटेनर में डाला तो मरकरी इस हाइट के ऊपर स्टेबल हो गया, मरकरी इस हाइट से उतरा ही नहीं। अब आप देखो कि इसको नीचे उतरने से क्या चीज रोक रही है, that is a question to think about. मतलब क्या हुआ, दिस मीन्स दैट कि pressure at point B that is H rho G, ये वाला जो प्रेशर है is equal to the pressure at point C which is atmospheric pressure. इसको मैं इक्वेशन नंबर वन कह देता हूं, इसको मैं इक्वेशन नंबर टू कह देता हूं। यदि आपका मरकरी इस कंटेनर में यहां स्टेबल हो चुका है, इसका मतलब बी पॉइंट पर लगने वाला प्रेशर और सी पॉइंट पर लगने वाला प्रेशर दोनों बराबर है। जरा ध्यान से देखिए, जो बी पॉइंट पर प्रेशर बना रहा है वो कौन बना रहा है, मरकरी बना रहा है। और इस क्रॉस सेक्शन एरिया पर जो प्रेशर बना रहा है वो क्या बना रहा है, हवा बना रही है। ओके, उसके ऊपर जो एयर है, तो हम यहां लिख देंगे कि Pressure at point C in equilibrium, pressure at point C is equal to pressure at point B. So pressure at point C is atmospheric pressure and pressure at point B is H rho G. आप देखिए जरा, यदि आपको यहाँ से Atmospheric Pressure को डिटरमिन करना है तो यहाँ इस केस में H क्या है, this is height of the mercury in this column. ये मरकरी की हाइट है कि इस कॉलम में मरकरी कहाँ तक आ, भरा हुआ रहता है। और जो रो क्या है, this is the density of the mercury, ये मरकरी की डेंसिटी है। और जी क्या है, ये एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है। अब हम जरा डिटरमिन करने की कोशिश करते हैं कि एक Atmospheric Pressure की वैल्यू कितनी होती है। देखिए, यदि हम जीरो डिग्री सेल्सियस की बात करें, एट जीरो डिग्री सेल्सियस, तो जो डेंसिटी ऑफ मरकरी क्या होगा, मरकरी की जो डेंसिटी होगी वो होगी 13.6 cross ten to power three kilogram per metre cube, ये मरकरी की डेंसिटी होगी। और इसकी इस कंटेनर में जो हाइट होगी वो होगी 76 सेंटीमीटर, जिसको हम एसआई यूनिट में बदल देते हैं 76 cross ten to power minus two metre. और एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की वैल्यू क्या होगी, that is 9.8 metre per second square. अब जरा पुट करिए और इसकी वैल्यू को निकालिए, जो प्रेशर आ जाएगा आपके पास, atmosphere pressure is equal to 1 atmosphere pressure is equal to H क्या है, uh, this is, uh, 76 cross ten to power minus two, uh, metre cross density is, uh, uh, density is 13.6 cross ten to power three, uh, kilogram per metre cube and, uh, acceleration due to gravity is 9.8 metre per second square. यदि आप इस पार्ट को कैलकुलेट करते हैं तो आपके पास आंसर आता है this is 1.013 cross ten to power five newton per metre square. SI unit में प्रेशर को ऐसे लिखेंगे और जो इसको मैं ऐसे लिखता हूं, ये देखिए 1.013 cross ten to power five into मैं ऐसे लिख दूं 1 newton per metre square. 1 newton per metre square is equal to pascal. तो मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूं कि 1 Atmospheric Pressure जो होगा वो होगा 1.013 cross ten to power five pascal. ये इसके एसआई यूनिट हो जाएंगे। Okay, so this is all about, uh, 1 atmosphere pressure. अब हम क्या करेंगे कि हम जो इसके अलग-अलग, uh, कंडीशंस हैं उनमें हम इसको Atmospheric Pressure को कैसे इस्तेमाल करते हैं, हम उसके बारे में थोड़ा सा पढ़ते हैं। तो यहाँ आपको ये बताने की कोशिश की गई है, एक common way of stating the pressure is in term of centimetre. या तो हम हाइट को सेंटीमीटर में लेते हैं या फिर मिलीमीटर में लेते हैं। तो अभी जैसे हमने लिया था वन Atmospheric Pressure को मापने के लिए, हमने लिया कि जो हाइट है h is equal to 76 centimetre, right. But pressure is equal to, यदि मान लो यही हाइट जो है वो 1 मिलीमीटर हो जाए तो क्या होगा? हम ऐसा करते हैं, आपको निकालना है pressure, it is equal to H rho G. तो इसके जो दोनों पैरामीटर हैं वो तो सेम रहेंगे। Now if H is equal to 1 millimetre means 1 cross ten to power minus three metre, और जो डेंसिटी है that still remain the same, this is 13.6 cross ten to power 3 kilogram per metre cube, और जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है that is still 9.8, uh, metre per second square. अब आप यदि प्रेशर की वैल्यू को निकालते हैं, प्रेशर की जो वैल्यू निकालेंगे तो वो आ जाएगी आपका पास 133 newton per metre square, mean this is 133 pascal. तो यदि हाइट की वैल्यू 76, अ, सेंटीमीटर ना होके यदि 1 मिलीमीटर होती है मरकरी, अ, कॉलम में, तो ये आता है 133 पास्कल। अब एक तरीका और है, देखिए आपने किया कि जो आपके पास प्रेशर है, atmosphere pressure, pressure is 1 atmosphere pressure that is equal 1.013 cross ten to power 5 pascal. यदि हम इस पार्ट को ख़त्म करना चाहते हैं तो हम इसको एक और यूनिट के साथ रिप्रेजेंट कर सकते हैं, it is equal to 1.013 bar. Okay, तो bar is also the unit of pressure. और इसमें मैंने क्या किया, 1 बार को किसकी जगह लिखा, टेन टू पावर 5 पास्कल की जगह रिप्लेस कर दिया। Then you will have 1 atmosphere pressure is equal to 1.013 bar. You can write it like that also. So, so this is, this is, uh, all about the atmosphere pressure, its units and, and, and the use of the units. ये भी हम आपसे बात करते हैं। लिखा है कि, uh, millimeter of, uh, Hg और टॉरिसेली, ये यूनिट हम कहाँ यूज करते हैं? We'll use it is in the field of medicine and physiology and meteorology. यदि हम अंतरिक्ष विज्ञान की बात करें तो जो कॉमन यूनिट, uh, जो हम यूज करते हैं वो बार होता है या मिली बार होता है। So this is all about this video. Thank you.